Hello friends, welcome to our YouTube channel my school. आज हम बात करेंगे Coordinate Geometry के Problems के बारे में। हमने अपने प्रीवियस वीडियोस में अपने सारे टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम शुरू करेंगे Problems सॉल्व करना। सो, आज हम एक्सरसाइज के प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। सो, चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। ये पहला प्रॉब्लम है आपकी एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर 1। सो, आपको क्या दिया है इस प्रॉब्लम में? इसमें आपको कह रहा है find the coordinates of the point which divides the join line of minus one seven and four minus three in the ratio of two ratio three. इसमें आपको क्या क्या गिवन है? इसमें आपको coordinates दिए हैं दो पॉइंट के, एक्स वाई की वैल्यू दी है और क्या दिया है, रेशोज। आपको याद होगा हमने स्टार्टिंग में एक टॉपिक पढ़ा था जिसका नाम था सेक्शन फॉर्मूला। उसमें आपने ऐसा कुछ पढ़ा था कि एक पॉइंट जो है लाइन को रेशोज में डिवाइड करता है, then उस पॉइंट की कुछ रेशो आपको देकर रखता है क्वेश्चन में, पॉइंट के coordinates हमें निकालने होते हैं, राइट। सो यहाँ पर उसमें हमने तीन केस पढ़े थे। यहाँ पर दिया है आपको पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट आपसे पूछा है और दिया है ए और बी की वैल्यू, मतलब उन दो पॉइंट्स के coordinates, और आपको रेशो दिया है। सो, यहाँ पर हम सेक्शन फॉर्मूला लगाएंगे। सो, देखिए स्टार्ट करते हैं इसको सॉल्व करना। सो, यहाँ पर हमें दो गिवन पॉइंट्स हैं ए और बी, जिनके coordinates हैं minus one seven four and minus three. So ये पॉइंट पी की वैल्यू पूछ रहा है हमसे, जिसका इसने रेशो दिया है कि पॉइंट पी लाइन को टू रेशो थ्री के रेशोज में डिवाइड करता है, मतलब ए बी की रेशो जो इसने दिया है वो दिया है टू रेशो थ्री। सो हमें सेक्शन फॉर्मूला पता है क्या है, हमारा सेक्शन फॉर्मूला है P is equal to M X two plus N X one upon M plus N, ये है अपना एक्स कोऑर्डिनेट के लिए, और M Y two plus N Y one upon N M plus N, ये है अपना वाई कोऑर्डिनेट के लिए। सो हम सेम फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई करेंगे, वैल्यूज हमें गिवन है। सो हमारी पी पॉइंट के हम कोऑर्डिनेट निकालेंगे। सो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे इसको। हमें यहाँ से x और y की वैल्यू दी हुई है, क्योंकि जो हमारा फॉर्मूला था प्रीवियसली हमने देखा सेक्शन फॉर्मूला, उसमें x और y कोऑर्डिनेट दिए हैं। सो पर्टिकुलरली ये हमारा x हो गया और ये हमारा y हो गया। भाई अल्टीमेटली हमें x और y की वैल्यू निकालनी है, तभी p पॉइंट के coordinates आएंगे। सो हम उस फॉर्मूला में से x और y की वैल्यू को सेपरेट कर लेंगे। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। अब हमें सारी वैल्यूज गिवन है। हमें क्या दिया है, रेशो दिया है टू रेशो थ्री। सो मीन्स ये m की वैल्यू हो गई, ये n की वैल्यू हो गई, एम एन की वैल्यू दी है, एक्स वन की वैल्यू है वन माइनस वन, एक्स टू की है फोर, वाई वन की वैल्यू है सेवन, वाई टू की वैल्यू है माइनस थ्री। सो हमने यहाँ पर सारी वैल्यूज नोट डाउन कर ली। अब उसके बाद क्या करेंगे, इन वे-, सभी वैल्यूज़ को इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू में रखेंगे और अपना कैलकुलेशन करेंगे। सो इक्वेशन नंबर वन में हमने जहाँ पर हमें x की वैल्यू मिलेगी उसमें सभी वैल्यूज़ को लिख लिया। सो कैलकुलेट करने के बाद क्या आया हमारा, यहाँ पर m की वैल्यू टू, एक्स वन की, एक्स टू की value four plus three multiply n की वैल्यू थ्री है, एक्स वन की वैल्यू माइनस वन है, एम और एन की वैल्यू टू और थ्री है। सो कैलकुलेट करने के बाद आया फाइव रेशो फाइव। सो यहाँ से क्या आ गया हमारा पॉइंट एक्स वन। अब हम इसी तरह इक्वेशन नंबर टू में वैल्यू पुट करेंगे जिससे हमारे वाई कोऑर्डिनेट आ जाएंगे। इक्वेशन नंबर टू में वैल्यू रखने के बाद हमारा क्या आया, fifteen by five equal to three. So हमारा पॉइंट पी क्या हो गया, जिसमें एक्स और वाई, ये हमारा पॉइंट पी है। सो यहाँ से क्या होगा, एक्स की वैल्यू क्या आई थी हमारी वन और वाई की वैल्यू आई थी थ्री। सो पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट क्या आ गए हमारे one and three, right. So इतना ही हमें इस क्वेश्चन में पूछा था। हमें coordinates दिए थे दो पॉइंट के, रेशो दिया था जो पॉइंट लाइन को टू रेशो थ्री के रेशो में डिवाइड करता है और वो पर्टिकुलर पॉइंट पूछा था। सो उसके हमने coordinates निकाल लिए। I hope आपको ये प्रॉब्लम समझ आया होगा। अभी हम चलते हैं अपने प्रॉब्लम नंबर टू पर। प्रॉब्लम नंबर टू में देखिए, find the coordinates of the point of trisection of the line segment joining four minus one and minus two minus three. अब यहाँ पर एक वर्ड आया है trisection. आपको याद होगा हमने जब सेक्शन फॉर्मूला पढ़ा था तो हमने तीन केस पढ़े थे। लास्ट वाला केस क्या था, वो एक स्पेशल केस था, राइट। उस स्पेशल केस में हमने क्या पढ़ा था, उस स्पेशल केस में हमने पढ़ा था जब कोई पॉइंट एक line segment को सेंटर में, मतलब दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, ये रेशो वन रेशो वन होता है। सो, अब इस केस में हमें क्या दिया है, इसमें दिया है trisection, मतलब दो पॉइंट होंगे और वे दोनों पॉइंट इस लाइन को तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे। वही यहाँ पर हमने इस डायग्राम में दिखाया है। सो, यहाँ हमारे पास दो पॉइंट्स हैं, तो हमें यहाँ क्या क्या वैल्यू गिवन है, यहाँ हमें वैल्यू गिवन है पॉइंट ए की और पॉइंट बी की, मतलब इनके coordinates हमें दिया है। और ये दिया है कि दो पॉइंट है जो इस लाइन को trisection, मतलब तीनों तीन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। सो देखिए, चलिए इसको देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। सो यहाँ पर हमें गिवन वैल्यू हो गई ए और बी की, coordinates दिए हुए हैं। सो यहाँ पर जब ये तीनों इक्वल पार्ट हैं, सो इनको हम ऐसे लिख सकते हैं A P equal to P Q equal to Q B. हमने मान लिया ये वैल्यू z है, आप इसको कोई भी वेरिएबल ले सकते हैं, ए बी सी कुछ भी ले सकते हैं, मैंने इसको z लिया है। सो ये वैल्यू z है, ये z है, ये z है, ये कंप्लीट वैल्यू क्या हो गई, थ्री जेड।
ये इतनी वैल्यू क्या हो गई, टू जेड, और ये इतनी वैल्यू क्या हो गई, टू जेड, राइट। सो चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ देखिए, अब ये पॉइंट्स की वैल्यू क्या होगी, मतलब ये इतना डिस्टेंस अगर हम इनका रेशो निकालें। सो अब हम इसको बारी बारी से निकालेंगे। पहले हम एक पॉइंट को कंसीडर करेंगे, फिर हम दूसरे पॉइंट को कंसीडर करेंगे। ओके, सो पहले हम लेंगे ए बी, हमारे दो पॉइंट्स हैं और हम पी पॉइंट की वैल्यू निकालेंगे। सो ये क्या हो गया हमारा, इतनी वैल्यू z और ये वैल्यू हो गई हमारी two z, right. So same यहाँ पर हमने लिखा है A P ratio P B equal to Z ratio two Z. So ये क्या आ गया, A P ratio P B equal to one ratio two, क्योंकि जो ये पी बी है ये P Q plus Q B है, सो इसलिए इसकी वैल्यू टू हो गई। सो यहाँ से हमारे पास रेशो भी आ गया, अब coordinates भी हैं, तो वैल्यू क्या हुई हमारी, एम की वैल्यू वन आ गई, एन की वैल्यू टू आ गई, एक्स वन की वैल्यू फोर है, एक्स टू की वैल्यू माइनस टू है, वाई वन की वैल्यू माइनस वन है, वाई टू की वैल्यू माइनस थ्री है। सो हमने यहाँ सारे वैल्यू जो है अपने नोट डाउन कर लिए। अब हम ये जो वैल्यूज़ हैं अगेन सेम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, अपना सेक्शन फॉर्मूला, उसमें x और y के coordinates में रखेंगे। सेक्शन फॉर्मूला क्या है हमारा, P equal to M X two plus N X one upon M plus N. Y coordinate क्या है, M Y two plus N Y one upon M plus N. So यहाँ पर ये x coordinate हो गए, ये y हो गए हमारे, यही हमने यहाँ पर लिखा है, राइट। ये x है, ये अपना y coordinate है। सो यहाँ पर हम सारी वैल्यू को नोट डाउन करेंगे। सो हमारी वैल्यूज़ क्या आ गई, जब हमने यहाँ पर x के लिए वैल्यूज़ रखी तो वैल्यू आई टू, जब हमने y के लिए वैल्यूज़ रखी, सभी वैल्यू रखेंगे M N Y one Y two इन सब की, सो वैल्यू आई हमारी minus five by three. So point P के लिए ये हमने निकाला था, सो पॉइंट पी के coordinates क्या आ गए, two minus five by three, मतलब एक्स की वैल्यू टू और वाई की वैल्यू माइनस फाइव बाई थ्री। अब जिस तरीके से हमने पॉइंट पी निकाला उसी तरीके से हम पॉइंट क्यू के coordinates निकालेंगे। सो, यहाँ पर अब हमें लेकर चलना है पॉइंट क्यू को। सो, ये इतनी वैल्यू क्या है हमारी टू जेड और ये वैल्यू है जेड। सो रेशो क्या होगा हमारा, हम लेंगे A Q ratio Q B equal to two Z ratio Z, मतलब A Q ratio Q B equal to two ratio one, क्योंकि ए क्यू की वैल्यू क्या है यहाँ से P Q plus Q B, जैसे हमने प्रीवियसली किया था, ये वैल्यू को ऐड किया था, इतनी वैल्यू को हमने इस बार हम इस रेशो को ऐड करेंगे क्योंकि हम ये पॉइंट लेकर चल रहे हैं। सो सेम हमारे पास M N X one Y one X two Y two की वैल्यू हो गई, इन सबको हम लिखेंगे और अपने इक्वेशन में रखेंगे। सो, हमारा सेम क्यू पॉइंट के लिए हम एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे। सो हमारा फॉर्मूला हमें पता ही है। सो, यहाँ पर हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे पॉइंट्स की वैल्यू रख के, यहाँ पर वाई की निकालेंगे। तो एक्स की वैल्यू क्या आई हमारी, एक्स की कोऑर्डिनेट ज़ीरो सभी वैल्यू को लिखने पर, और वाई कोऑर्डिनेट आए हमारे माइनस सेवन बाई थ्री। तो यहाँ से पॉइंट क्यू की वैल्यू क्या हो गई, ज़ीरो और minus seven by three. So हमने पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट भी निकाल लिए, पॉइंट क्यू के कोऑर्डिनेट भी निकाल लिए। सो, बस हमें इतना ध्यान रखना है इस तरह के क्वेश्चंस में कि आपको रेशो क्या दिया है। coordinates आपको समझ आ जाएंगे, दो coordinates दिए होंगे तो एक पॉइंट ए होगा, एक पॉइंट बी होगा। बट हमें बस ध्यान इतना रखना है कि हमें रेशो क्या दिया है। किसी किसी क्वेश्चन में डायरेक्ट आपको रेशो देगा, देन आपको डायरेक्ट फॉर्मूला में वैल्यू पुट करके आंसर आ जाएगा। और किसी किसी सेक्शन में बोलेगा कि लाइन को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है या थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, राइट। सो हम उसके अकॉर्डिंग अपना रेशो निकालेंगे, देन एम और एन की वैल्यू आ जाएगी हमारी, उसके हिसाब से हम फॉर्मूला में वैल्यू पुट करके अपना आंसर निकालेंगे। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो so please like, share and subscribe our YouTube channel. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.